Hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Apotheosis को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, हमें डोंगफांग क्लैन के ग्रेट हॉल का सीन दिखाया जाता है। चुनचुन बोलता है तुम सभी को पता है कि हम क्या कर रहे हैं इस टाइम पे यहाँ पे। तो एपिसोड नंबर पाँच सौ तेईस की स्टार्टिंग होती है। चुनचुन बोलता है कि जो चार ग्रेट फॉरबिडन एरियाज है उनमें से सिर्फ एक ही है जो किसी के कंट्रोल के अंदर नहीं है, और वो अबिस डीमन रीजन है। तो हमारी सबसे ज्यादा टॉप प्रायोरिटी इस टाइम पे यही है कि हम लास्ट फॉरबिडन एरिया को अपना बना ले you tie bye से पहले। मैं यही होप करता हूँ कि तुम में से कोई एक great perfection true god abyss demon region को रूल कर सके। तुम सभी को डेंजर्स के बारे में पता ही है, तो सभी तुम जाओ और प्रिपरेशन करो। हाफ मंथ में मैं पर्सनली तुम सभी को लेके चलूंगा वहाँ पे। तभी कोई बोलता है सेंट एम्परर चुनचुन, अगर तुम इतना इंपॉर्टेंट कोई चीज डिस्कस करने लगे थे तो तुमने मेरे को क्यों नहीं इन्वाइट किया? वो हंस रहा होता है। दूसरा सेंट बोलता है ये इंसान अब फिर से शेयर लेने के लिए यहाँ पे आ गया, इसे पता होना चाहिए कि हमने इसे इन्वाइट नहीं किया तो ये welcome नहीं है यहाँ पे, पर ये फिर भी यहाँ पे आ गया बेशर्मों की तरह। चुनचुन बोलता है मुझे माफ कर दो ब्रदर क्विंगडी, ये इंसिडेंट को ज्यादा ही मतलब एकदम से ही हो गया तो मैं तुम्हें बुलाना भूल गया, प्लीज अंदर आ जाओ। क्विंगडी चैनल को ओपन करता है, स्पेस चैनल को, और बोलता है तो ठीक है मैं रिस्पेक्टफुली तुम्हारे इनविटेशन को एक्सेप्ट करता हूँ। वो आ जाता है अपनी वेल दोनों बेटियों के साथ और बेटे के साथ। एक सेंट बोलता है हैं ब्रदर क्विंगडी, कुछ ही साल हुए हैं पर तुम्हारे डॉटर और son great perfection true god बन गए। क्विंगडी बोलता है कि वेल मुझे प्राउड ही है एक तरह से कि मेरे डॉटर और सन इतना अचीव कर सकते हैं। अब तुम अबिस डीमन रीजन को कॉन्कर करने के लिए जा रहे हो, जीतने के लिए जा रहे हो, तो मैं ये पूछना चाहता हूँ क्या तुम मुझे अपॉर्चुनिटी दोगे ज्वाइन करने के लिए सेंट एम्परर? वो पहले वाला सेंट बोलता है पहले वाला इंसिडेंट तो जरा भी सेटल हुआ ही नहीं है, हम कैसे तुम्हारे हान क्लैन को ट्रस्ट कर सकते हैं। हाँ लूशु बोलती है अंकल सेंट एम्परर, वो मेरी गलती थी कि मैंने एंगेजमेंट को पहले तोड़ दिया, पर मैं तुम्हें सच सच बोलूं तो लैंग लिन्यू का जो टैलेंट है वो कुछ ज्यादा ही बेकार है, वो एक अच्छा मैच नहीं है मेरे लिए। वेले लैंग क्लैन का सेंट अच्छा। फिर हमें लैंग फीयांग दिखाई देता आगे। हाँ लूशु बोलती है अब मैं ग्रेट परफेक्शन ट्रू गॉड बन गई हूँ, तो लैंग फीहांग ज्यादा अच्छा हस्बैंड होगा मेरे लिए, ये तुम्हारा एक आउटस्टैंडिंग सन है। वो उसके पास पहुंच जाती है और उसके शोल्डर पे सर रखती है और बोलती है अंकल सेंट एम्परर, तुम्हें लगता कि हम ज्यादा अच्छे मैच होंगे? वेल गाइस कुछ तो गड़बड़ लग रही है। हान क्विंगडी बोलता है कि हमने अभी इस डीमन रीजन को तो जाना ही आधे मंथ बाद, तो वेडिंग को बाद में पक्का कर लेंगे। ब्रदर लैंग क्या लगता तुम्हें? सेंट लैंग बोलता है मुझे जरा फर्क नहीं पड़ता है, अगर तुम प्रॉमिस रखोगे तो मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता, पर अगर तुम अलायंस को ज्वाइन कर सकते हो या नहीं कर सकते हो वो पूरा ही ब्रदर चुनचुन के ऊपर ही डिपेंड करता है। चुनचुन सोच रहा होता है पहले इसने अलायंस को ज्वाइन करने के लिए मना कर दिया, अब ये खुद यहाँ पे आ गया भागते हुए मेरे को ज्वाइन करने के लिए, ये पक्का कुछ चीज छुपा रहा है, इसका कोई और प्लान है, पर हमें सच्ची मुच्ची यहाँ पे ज्यादा एक्स्ट्रा मैन पावर चाहिए अब इस डीमन रीजन के ऊपर अटैक करने के लिए। चुनचुन बोलता है इस टाइम हमारी कुछ ज्यादा लंबी जर्नी होने वाली है, अगर हान क्लैन हमारी अलायंस के लिए कंट्रीब्यूशन देगा तो ये जरा बुरा नहीं होगा। हान क्विंगडी बोलता है thank you, हमारा हान क्लैन पूरी तरह से हेल्प करेगा अलायंस की। फिर हमें आधे घंटे के बाद का सीन दिखाता है होटियानमिंग के घर का। होटियानमिंग जा रहा होता है, तभी यीकिंग उसे हग कर लेती है पीछे से। होटियान बोलता है यीकिंग क्या हुआ? यीकिंग बोलती है इस टाइम क्या मैं तुम्हारे साथ आ सकती हूँ? होटियान बोलता है नहीं, तुम्हें घर में वेट करना पड़ेगा, अब इस डीमन रीजन को ज्यादा डेंजरस है, मैं ठीक रहूंगा, तुम मेरी टेंशन ना लो, जैसा मैं बोल रहा हूँ वैसा ही करो। यीकिंग रो रही होती है और बोलती है पर इस टाइम डिफरेंट है, मेरे को बुरी सी फीलिंग आ रही है, मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि तुम वापस नहीं आओगे। होटियान बोलता है तुम ऐसे कैसे बोल रहे हो, मतलब कैसी फीलिंग आ रही है तुम्हें? वो बोलती है ऐसे तो मुझे पता है कि तुम डोंगफांग क्लैन के लिए कुछ बुरा करोगे, मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता, डोंगफांग सिर्फ मेरा लास्ट नेम है, मैं हमेशा तुम्हारे पीछे खड़ी रहूंगी। तो इस टाइम पे मैं ये होप करती हूँ कि तुम मेरे को अपने साथ ले चलो, मैं तुम्हें लास्ट तक तुम्हारा साथ देना चाहती हूँ। वो टियानमिंग वेल कुछ ज्यादा कंफ्यूज होता है कि सिचुएशन में करना क्या है। वो टियानमिंग सोच रहा होता है कि ये किंग मेरी वाइफ है जो काफी सारे टाइम से मेरे को प्यार करती है, पर मैं हमेशा के लिए इसके साथ नहीं रह सकता हूँ। पर मैं एक सेंट के लिए काम क्यों करूँ जिससे मैं मतलब कभी मिला ही नहीं हूँ जिंदगी में? क्या मैं ऐसा नहीं कर सकता कि मतलब इस मिशन को छोड़ दूं? फिर वो बोलता है एकदम से ही मतलब सोचता है कि नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकता हूँ, इस तरह की सोच क्यों आ रही है, मतलब इस तरह क्यों सोच रहा हूँ मैं, मेरे को अपने मिशन को कंप्लीट करना ही पड़ेगा। वो टियानमिंग बोलता है कि सिर्फ सेंट और सब सेंट और ग्रेट परफेक्शन ट्रू गॉड ही आ सकते हैं अब इस डीमन रीजन में। यीकिंग बोलती है अगर तुम सेंट एम्परर की परमिशन को मांगोगे तो मैं श्योर हूँ कि वो तुम्हारे लिए एक्सेप्शन बना देगा। वो टियानमिंग बोलता है कि अब इस डीमन रीजन कुछ ज्यादा डेंजरस है, मैं तुम्हें प्रोटेक्ट नहीं कर पाऊंगा। यीकिंग बोलती है पर वो टियानमिंग उसे हक कर लेता है और बोलता है इस टॉपिक को छोड़ दो, मैं डेफिनेटली वापस आऊंगा, मेरे ऊपर ट्रस्ट करो। वो सोच रहा होता है कि डाउजीज अभी you tie by के पास नहीं पहुंचे हैं और you tie by ने भी अपना एक्शन नहीं लिया है, तो मेरे को अपना मिशन कंटिन्यू करना ही पड़ेगा। अगर मैं लकी हो गया तो शायद मैं अब इस डीमन रीजन को भी कंट्रोल कर पाऊंगा, शायद शायद जो मेरे मरने वाली फेट है उससे मैं बच पाऊं। शायद ऐसा हो सकता है कि मैं यीकिंग के साथ शांति से रह सकूं, फिर अपनी जिंदगी काट सकूं। पहले इसकी भी जिंदगी क्या है गाइस। फिर हमें वर्लपूल फॉरेस्ट के इमॉर्टल मेंशन का सीन दिखाया जाता है। लूजंग बोलता है क्या तुम श्योर हो कि तुम मेरे साथ नहीं आना चाहते हो मास्टर इविल? मास्टर इविल बोलता है मैं नहीं जाऊंगा इविल गोस्ट रीजन में, और ऊपर से बिग माउथ की नहीं है टेरिटरी, वो ब्लू डीमन टेरिटरी। वो हंसता है और बोलता है कि मैं उससे मिलने जा रहा हूँ। लूजंग का सीनियर ब्रदर बोलता है you tie bye डाउजीज को फाइंड करने के लिए गया है और जो सीनियर ब्रदर है वो साउथ डीपर सीकिंग ट्री में गए हैं जुआन्यू क्लैन से मिलने के लिए। तुम दोबारा जा रहे हो? ऐसा लग रहा है कि इमॉर्टल मेंशन फिर से ठंडी सी और डल सी हो गई है। लूजंग बोलता है जी और बाकी अभी भी यहीं पे हैं, प्लीज इनका ध्यान रखना मेरे लिए। जिगन बोलती है कि तुम मेरे को अपने साथ नहीं लेके जा रहे हो। तब सेंट बोलती है कि तुम चिंता मत करो लूजंग, मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगी इसको कल्टीवेट करवाने के लिए। लूजंग बोलता है और ऊपर से बात ये है कि न्यायर कहाँ पे गया, वो मैच्योर नहीं हो गया है, वो आ क्यों नहीं रहा है? निंग बोलती है कि न्यायर ने उसको बोला है कि उसका एक अपॉइंटमेंट है एक लड़की के साथ जो कि उसे गॉड में मिली है, वो डेफिनेटली तुम्हें बाय बोलने के लिए आएगा। वेल इसका भी अलग ही चला हुआ है। लूजंग बोलता है एक लड़की के साथ अपॉइंटमेंट? वो हंसता और बोलता है कि हाँ न्यायर पक्का बड़ा हो गया है, तुम इमॉर्टल मेंशन में रह सकते हो, मेरी चिंता मत करना। निंग बोलती है कि मैं तुम्हारे ऊपर बिलीव करती हूँ, मैं तुम्हारा इंतजार करूंगी, तुम वापस आओगे तब तक। लूजंग बोलता है कि ठीक है सभी बाय, वहां से चल पड़ता है। लुनियन भी बोल रही होती है ब्रदर वापस आ जाना जल्दी, मैं तुम्हें मिस करूंगी। फिर हमें तीन दिन बाद विंडवुड रीजन का सीन दिखाया जाता है। ओडियन में कैसे ऊपर होता है हवा में बोलता है कि कुछ ज्यादा ही स्ट्रॉन्ग लाइफ फोर्स आ रही है यहाँ से। जो लाइफ डिवाइन डाओ की टैबलेट है और क्यानवुड डिवाइन डाओ की टैबलेट है वो विंडवुड रीजन के बीच में ही होगी। वो ऐसे आगे आगे मूव कर रहा होता है, तीन घंटे बाद पहुंच जाता है उन दो स्लेट्स के पास। लूजंग सोच रहे होते कुछ ज्यादा अजीब है, यहाँ पे तो कोई भी गार्ड्स नहीं है इन टैबलेट्स के। वो एक टैबलेट के पास जाता है और उसे कोई मैसेज भेजता है कि आउटसाइडर्स को अलाउड नहीं है इन डिवाइन डाओ टैबलेट्स के पास आने के लिए, यहाँ से वापस चल जाओगे तो मरना नहीं चाहते हो। लूजंग सोच रहा होता है ऐसा लग रहा है किसी ने ग्रास को यूज किया मैसेज को सेंड करने के लिए। वो ग्रास फिर से बोलती है कि एक और स्टेप और तुम मर जाओगे। लूजंग बोलता है मैं सिर्फ देख ही रहा हूँ इन डिवाइन डाओ टैबलेट्स को, मैं कुछ भी हार्मफुल नहीं करूंगा। तभी कुछ एरोज लूजंग के ऊपर शॉर्ट हो जाते हैं। लूजंग बोलते हैं कि मैं बोला है ना कि मैं सिर्फ अब्जॉर्ब ही कर रहा हूँ, मैं देख ही रहा हूँ डिवाइन डाओ टैबलेट्स को। अगर तुम अभी मेरे को अटैक करना चाहते हो तो मेरे को ब्लेम मत करना कि मैं मतलब सेल्फ डिफेंस में अटैक कर रहा हूँ। वैसे स्लैश कर देता है एक और सभी ट्रीज को डिस्ट्रॉय कर देता है। लूजंग सोच रहा होता है ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे कुछ ज्यादा लोग छुपे हुए हैं। तभी हमें फिर एक इंसान दिखाया जाता है, वो एल्डर होता है क्यान ट्री क्लैन का। एल्डर बोलता है कि जो मो क्लैन ने वॉरियर भेजे हुए हैं वो कुछ ज्यादा पावरफुल है, चलो अपनी पूरी पावर को यूज करके फाइट करते हैं। क्यान ट्री फॉर्मेशन को बनाओ इसे सप्रेस करने के लिए। बाकी सब बोलते हैं ठीक है। लूजंग वहां से गायब हो जाता है। एल्डर बोलता है क्या? लूजंग उसके पास पहुंच जाता है और उसे बड़े जोर से पंच मारता है। एल्डर नीचे गिरता है। वो हैरानी से बोलता है ये ग्रेट परफेक्शन ट्रू गॉड है। लूजंग ऐसे बाकी को मार रहा होता है। एल्डर बोलता है मो क्लैन वो सिर्फ एक सेकंड टायर का क्लैन है, उनने कैसे एक इतने ज्यादा पावरफुल मास्टर की हेल्प मांग ली? क्या आज हमारा क्यान ट्री क्लैन मर जाएगा क्या? लूजंग बोलता है मुझे पता नहीं है तुम क्या मो क्लैन के बारे में बोल रहे हो, मैं सिर्फ ऐसे ही यहाँ से जा रहा था और मैंने डिवाइन डाओ टैबलेट्स देखी और उन्हें कॉम्प्रिहेंड करने के लिए रुक गया। तुम वो इंसान जिन्होंने मेरे ऊपर अटैक किया। वो एल्डर बोलता है सच्ची? लूजंग बोलता है क्या ये दो टैबलेट्स तुम्हारा क्लैन कंट्रोल करता है? एल्डर बोलता है हाँ, हम काफी से सालों से इन दो टैबलेट्स को कंट्रोल कर रहे हैं। लूजंग उसे गॉड मार्शल कॉइन्स दे देता है और बोलता है मुझे लगता है काफी होगा है ना इन दो टैबलेट्स को बोरो करने के लिए। एल्डर हैरान हो जाता है और बोलता है ये बात ही है ना कि हमें गॉड मार्शल कॉइन्स नहीं चाहिए। लूजंग उसकी सुनता नहीं और वो जल्दी से टैबलेट की तरफ चला जाता है। लूजंग सोच रहा होता है मैं लाइफ डिवाइन डाओ टैबलेट से स्टार्ट करता हूँ। तो लूजंग हैरान होकर सोच रहा होता है क्या मूवमेंट आ रही है, क्या ये मो क्लैन होगा, पर इनकी फाइट से मेरे को कुछ फर्क नहीं पड़ता है। तभी एक इंसान वहां पे पहुंच जाता है, हंसते हुए बोल रहा होता है कि हमारा मो क्लैन आज इन दोनों टैबलेट्स को अपना बनाएगा। वो मो क्लैन का मो कुआन होता है। वो बोल रहा होता है कि ओल्ड मैन इस बार तुम कुछ भी नहीं कर सकते हो, मैं मास्टर लाया हूँ अपने साथ। वो फिर हैरान हो जाता है, सोच रहा होता है ये जो आगे बैठा हुआ है ये तो एक ग्रेट परफेक्शन ट्रू गॉड है। तभी मो क्लैन ने जो ग्रेट परफेक्शन ट्रू गॉड लाया होता है ही ये डाओ, वो बोलता है कि मो कुआन तुमने बोला था कि जो मेरे ओपोनेंट्स है वो सिर्फ nine top rank true god है, तो मैंने हेल्प करने के लिए मान लिया। तो यहाँ पे ग्रेट परफेक्शन ट्रू गॉड क्या कर रहा है? मैं ग्रेट परफेक्शन ट्रू गॉड के साथ फाइट नहीं करना चाहता हूँ। So guys episode number five hundred twenty three इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक करनी, बेफिक्र लाइक कर दो, शेयर कर दो, साथ कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय बाय।